तो भाई लोग कैसे हो सभी? ठीक है उम्मीद है आप सभी लोग बढ़िया होंगे हाँ भाई लोग मुझे पता है तुम लोग नहीं पूछोगे मैं कैसा हूँ तो मैंने ही तुम लोग का हाल चल पूछ लिया अच्छा तो भाई लोग आजकी इस वीडियो में मैं आप सभी लोग को पांच मीट के अंदर हकाई टीवी बनाने वाला हों तो भाई लोग आजकी इस वीडियो में मैं आप सभी लोग को हकाई टीवी का color grading, smooth, slow motion and effects वगरा सिखाने वाला हूं यानि कि complete tutorial देने वाला हूँ हकाई TV का आप लोग भी इस वीडियो को देखने के बाद हकाई TV जैसा editing कर पाओगे यानि कि complete हकाई TV का editing secret आज हम reveal करने वाले इस वीडियो के अंदर तो वीडियो बहुत ही important होने वाला है आप सभी लोग के लिए तो वीडियो को carefully इंट तक अच्छे से watch करना और चैनल पे नियू आ रहे हो पहली बार के लिए आ रहे हो तो क्या कर दे हो गाईज अभी क्या अभी subscribe कर दो क्यूंकि हम ऐसे ही quality videos upload करते रहते हैं अब सभी लोग का help करने के लिए तो subscribe करके bell icon दबा देना और इसी के साथ guys like करना भूल जाते हो तो like कर दो अभी क्या भी वीडियो को और comment में बताना आज का वीडियो कैसा लगा तो चलिए guys आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं तो भाई लोग सबसे पहले secure VPN को open कर लेना है आप लोग को and यहाँ पर आप लोग को connect वाला बटन मिल जाएगा उसको पर tap करते ही connect हो जाएगा and अभी आप लोग को globe बाले icon के उपर click करके Singapore server पर connect कर लेना है ठीक है guys आप लोग को पता ही है VPN के बिना cap cut चलता भी नहीं है तो VPN connect करने के बाद आप लोग को cap cut open कर लेना है and guys यहाँ पर आप लोग को चले जाना है ratio में and आप लोग को ratio select कर लेना है and guys मैं आप लोग को पूरा editing स्टार्ट करने से पहले एक बात बताना जाता हूँ cap cut update हो चुका है तो latest mod download करने के लिए पिन कॉमेंट में मैंने latest mod का link देकर रखा है तो जाकर download कर लेना सभी cap cut का latest mod ठीक है and अभी आप लोग को smooth slow motion दिखाते किस तरीके से करना है तो इसको करने के लिए जहां से आप लोग को smooth slow mo चाहिए split कर लेना है and उस part का जो audio है उसको आप लोग को mute कर देना तो volume वाले आप लोग को स्पीड पे चले जाना ठीक है and speed पे जाके नॉर्मल के उपर क्लिक करके इसको 0.1 के उपर सेट करके इसको better quality के उपर अब लोग को सेट कर देना चूज कर लेना एंड जैसे आप लोग यह टीक वाल आइकन के उपर क्लिक कर ओगे आपका स्बूइब स्मूद्ष बोसन एप्लाइब होना स्टाट हो जाएगा ठीक है और यह स्मूद्ष बोसन एपला होने में थोड़ा टाइम लगा दाए ठीक है तो थोड़ा वैट कर लिना तो फैच्सर नोप्लस अब भगर क्रों包र हो राइटनेस कॉंट्रस सैचूरेशन में जिसका जितना वैलू रखोंगा आप लोगो भी उतना ही रखना है गाइस बहुत ही क्यारफूली आप लोग को अजस्टमेंट करना है ठीके इसलिए में बहुत ही स्लो स्लो करके अजस्टमेंट वगरा करके दिखा रहा हूं आप करने से आप लोग को पता है कलर डीन होता है और लूमिनेंस वही एफक्ट वगार मिलता है तो आप लोगको सबी कलर का इंक्रीज और ॉदिखर बेखना है आपके मौन्टेज की हिसाब से जो भी कलर वग करके देखना जो भी अच्छा लगे उसी कलर को आप लोगों को तो मेरा प्लस रखने से ज्यादा अच्छा लग रहा है तो मैंने टेमपरेचर को प्लस फो रखाए विगनेट को ज्यादा नहीं बढ़ाना बस प्लस फाइब तक कर देना है एपलाई टू आल के उपर क्लिक कर देना है ठीक है यह हो गया हेडशोट मारने के पहले वाला एड ठीक है मैंने माइनस 40 करके देखा ता नहीं हुआ तो माइनस 100 कर देना है अभी गाइज इतना काम करने के बाद लाइट ब्लू कलर को सिलेक्ट करके आप लोग को इसका लूमिनेंस को इंक्रिस डिक्रीस को थोड़ा एड्जस्ट करके देखना है यू को जिरो रखना ठीक ह और बाकी कलर्स को आप लोग को इंक्रिस डिक्रीस करके देखना है में जो है जो डिप ब्लू कलर होता है उसको गाइज हीव को जिरो करके उसका सैचुरेशन और लूमिनेंस को आप लोग को माइनस 100 कर देना है बस इतना काम करते ही आपका कलर ग्रेडिंग हो जाएगा हका इतना कम करने के बाद हमारा पूरा कंप्लीड हो चुका है यह वाला एड्जस्ट्मेंट कलर ग्रेडिंग वगेरा तो गाइस इसको सिंप्ली बैक कर दूंगा लेकिन उससे पहले गाइस मैं थोड़ा यह पिंग वाले कलर को एडजस्ट कर रहा था तो अपना हो चुका है क लोग को सिखाने वाला हूँ किस तरीके से आप लोग अभी इफेक्ट वागरा यूज करोगे ठीक है जो में में इफेक्ट है वही मैं दिखाने वाला हूँ तो यहां पर ग्लूवल मारने का टाइम जो है यहां पर आप लोग यूज कर सकते हो पल्स वाला इफेक्ट ठीक ह या फिर आप लोग vibration flash वाला यूज कर सकते हो जो कि मैंने बहुत सारे वीडियो में यूज किया है अपना vibration flash वाला effect तो मैं यहाँ पर vibration flash को यूज कर रहो आप लोग चाहो तो pulse वाले को भी यूज कर सकते हो दोनों ही बहुत बढ़िया सा एक look देता है तो इसका अगर vibration flash वाला बहुत ज्यादा हिलेगा और camera से दोगे तो हलका हलका हिलेगा तो बहुत ज्यादा हिलाना है तो आप लोग को शेक वाला चूज कर लेना है इसका speed आप लोग को 8 & 10 यह सब रख सकते हो या फिस 6 ठीक है मैं 6 रख रहा हूं और intensity को आप लोग अपने ही सब से adjust कर लेना ठीक ह तो देख सकते हो यह बहुत ही बढ़िया एक इंट्रेस्टिंग लूक दे रहा है ठीक है अभी फिर से आप लोग को इफेक्ट पे चले जाना है और अभी यहां पर black flash & black flash 2 मिल जाएगा तो black flash चूज करोगे तो बहुत ज्यादा flash effect मिलेगा और black flash 2 चूज करोगे तो हलका हल तो मैंने black flash 2 वाला ले लिया है and starting में guys मैंने hello blur दे दिया है ठीक है तो देख सकतो एकदम हो चुका है अभी गाइस मैं animation दूंगा headshot मारने के time ठीक है तो इस वाले clip को चूज करने के बाद आप लोग को animation में चले जाना है और आप लोग को शेक वाला effect add कर सकते हो आप लोग beat वागेरा आया and अभी guys slow mo वागेरा बहुत अच्छा लग रहा है and last effect जो मैं देने वाला हूँ है age glow ठीक है animation भी दे दिया effect वागेरा भी हो ठीक है and glow effect चाते हो तो यह भी दे देना ठीक है slow mo वागेरा होने के बाद so इतना काम करने के बाद हमारा almost सभी चीज़े complete हो चुका आप लोग कर लेना ठीक है so guys format वाला काम आप लोग को पहले कर लेना है मैं अभी कर रहा हूँ इससे कुछ ज्यादा फार्क नहीं पड़ेगा video वासा ही रहेगा and मैं जिस तरीके से बताया आप लोग को वही follow कर लेना है and guys अभी हमारा video रेडियो हो चुका है video को export कर लेते ह आप